नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Ayodhya Darpan, मैं हूँ दिनेश पाठक। एक समय था जब भाजपा ने एक नियम बनाया था कि एक उम्र के बाद लोगों को रिटायर्ड कर दिया जाए। नौकरियों में भी एक सीमा होती है, साठ साल, बासठ साल, पैंसठ के साल के बाद एक रिटायर्ड कर दिया जाता है। लेकिन राजनीति ही ऐसी है कि जिसमें कि आप मरते दम तक आप पद पर बने रह सकते हैं, आप चुनाव लड़ सकते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक समय के बाद हमको लगता है कि नेताओं को भी रिटायर्ड कर देना चाहिए, क्योंकि जब उम्र हावी होती है तो आदमी के सोचने समझने की क्षमता खत्म होने लगती है, वो जिसको कहते हैं आओ बाओ बकने लगता है। ऐसा ही कुछ हुआ है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पंद्रह वर्षों से जो बिहार का मुख्यमंत्री रहा हो और भी सेंट्रल में भी बड़े पदों पर रहा हो, कैबिनेट मंत्री स्तर तक गया हो, उन्होंने विधानसभा विधान परिषद में एक इतना शर्मनाक बयान दिया है। समय था जनसंख्या नियंत्रण पर महिलाओं पर बोलते हुए नीतीश कुमार जी ने, वो बयान ऐसा है कि जिसको मैं ना सुना सकता हूँ ना आपको दिखा सकता हूँ। हालांकि कुछ मित्र कट करके उसको दिखा रहे हैं, लेकिन हमको लगता है कि इस तरह का शर्मनाक बयान, अश्लील बयान दिखाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बताने से ही काम चल जाएगा। नीतीश कुमार जी के दिमाग में इतना कूड़ा भरा है, इतना कचरा भरा है, ये अब जाके पता लगा। कहा जाता है कि जब आप बोलते हो तो उसी में आपका सारा व्यक्तित्व निखर कर चला आता है। देश का प्रधानमंत्री बनना चाहता है व्यक्ति, विपक्षी एकता को दिखाना चाहता है, विपक्ष की राजनीति कर रहा है, सबको एकजुट कर रहा है, जिससे उस इनको ये जो लोग प्रधानमंत्री घोषित कर दे। सुशासन बाबू, सुशासन बाबू के नाम से जिनको जाना जाता है, सुशासन बाबू असली मामले में दुशासन बाबू कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। महाभारत काल में दुशासन को एक विलन के रूप में आप उसको देखते हैं, लेकिन उस दुशासन को भी पीछे छोड़ दिया है सुशासन बाबू यानी कि नीतीश कुमार जी ने। इन्होंने इतना गंदा स्टेटमेंट दिया है, आपने वापस तो ले लिया, चूंकि राज्य महिला आयोग की तरफ से डंडा पड़ा, उनको नोटिस भेजा गया।
तब जाके उन्होंने क्षमा मांगी। लेकिन उस क्षमा का क्या मतलब है? और सबसे बड़ी बात, deputy chief minister Tejashwi Yadav ji ने भी इनका समर्थन किया है। वो कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जी सेक्स एजुकेशन पर बोल रहे थे। बताइए कि पचहत्तर साल का जो आदमी हो गया, पचहत्तर साल जिसकी उम्र हो गई, हमें लगता है कि एक बार सदन में देखा था कुछ नेता नेता जो है मूवी देख रहे थे, पूर्ण मूवी देख रहे थे, ये राजनीतिज्ञ दोहरा चरित्र जीते हैं, उसी में से है नीतीश कुमार जी। मतलब जो चीज़ ये बोल रहे थे ऐसा लगता ही नहीं था कि पचहत्तर साल की उम्र का आदमी भी ऐसे बोल सकता है। बिहार की राजनीति में लालू को खलनायक के रूप में तो पेश किया जाता है, लालू के प्रति कुछ लोग अच्छी भावना रख, नहीं रखते हैं, रखते भी हैं उनके समर्थक, लेकिन कभी इस तरह का उन्होंने इतना गंदा बयान अपने मुंह से कभी नहीं दिया। भ्रष्टाचार के एंगल को छोड़ दिया जाए तो बाकी लालू यादव ने कभी इस तरह का कोई बयान नहीं दिया है। एक समय होता था कि कोकशास्त्र या एक अश्लील साहित्य के रचयिता होता हुआ करते थे मस्तराम, जिनके साहित्य को युवा और किशोर चुपके से पढ़ते थे। हमको याद है आज के 20-25 साल, तब डिजिटल का समय नहीं था, इनकी पुस्तकों को लोग पढ़ते थे छिपकर। लेकिन ये तो मस्तराम के भी परदादा निकले नीतीश कुमार जी। अब सवाल उन लोगों के लिए खड़ा हो गया है, स्कूल जाते समय जो लड़के लड़कियां स्कूल जाएंगे, अपनी कोचिंग सेंटरों पे जाएंगे, उनको लड़के फब्दियाँ कसेंगे, उनके बारे में गंदा कमेंट करेंगे। नीतीश कुमार ने ये कहा, नीतीश कुमार मतलब जो शोध नीतीश कुमार जी ने किया है उसका परिणाम आने वाली पीढ़ी पर क्या पड़ने जा रहा है ये उनको पता नहीं था। विधान परिषद से भाजपा एमएलसी निवेदिता सिंह रोते हुए बाहर निकली, उन्होंने निंदा किया। विपक्ष थी, बाहर निकलना था, शायद ये सत्ता पक्ष की होती तो ये भी न निकलती। जिन लोगों ने इनका समर्थन किया, कहा जाता है कि पाप करने वाला कम दोषी होता है, लेकिन पाप का साथ देने वाला उससे भी ज़्यादा दोषी होती होता है। दोनों सदनों में <coughs> नीतीश कुमार का बहुमत है, सत्ता है, कुछ किया नहीं जा सकता, कोई कार्रवाई इनके ऊपर नहीं हो सकती। लेकिन भाजपा को एक प्रस्ताव तो लाना ही चाहिए इनको इस्तीफा देने के लिए। ऐसा व्यक्ति जब सत्ता में रहेगा तब तो बंटा ढार ही हो जाएगा।
कुछ कर पाएँ या न कर पाएँ, लेकिन एक प्रस्ताव जरूर करना चाहिए और नीतीश कुमार को तुरंत मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि अब इनको सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं। आप लोग देखते रहिए Ayodhya Darpan. ढेर सारी शुभकामना आपको। अगली बार आएंगे किसी और मुद्दे को लेकर। धन्यवाद आपको।